हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel AK study point. आज हम पढ़ेंगे DU sol BA program first year first semester history का चैप्टर टू का पार्ट थर्ड। इससे पहले मैं इसकी टू वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ, पहले आप उसको पढ़ें फिर इसको पढ़ेंगे तो आपको ईजिली समझ आएगा। Let's get start. उत्तर पूर्व पाषाण युग। उत्तर पूर्व पाषाण युग क्रांति नूतन युग के अंत में लगभग तीस हजार वर्ष पूर्व उपकरण के स्वरूप और प्रौद्योगिकी में एक निश्चित बदलाव आया, जिसके जिसको या तो आखेट के तरीके में परिवर्तन अथवा संसाधनों के अधिक सामान्य उपयोग अथवा पर्यावरणीय परिवर्तन के प्रति अनुकूलता से जोड़ा जा सकता है और सावधानी पूर्वक बनाए गए कौर से समांतर पार्श्वों वाली पत्तियों के निर्माण की प्राप्ति और उपमहाद्वीप के सारे उत्तर पूर्व पाषाण युग के उद्योगों का एक अनिवार्य बुनियादी तत्व है। क्या है उत्तर पूर्व पाषाण युग? प्राति नूतन का युग के अंत में लगभग तीस हजार वर्ष पूर्व उपकरण के स्वरूप और प्रौद्योगिकों में एक निश्चित बदलाव आया। क्या आया? एक निश्चित बदलाव आया, जिसको या तो आखेट के तरीकों में परिवर्तन अथवा संसाधनों के अधिक सामान्य उपयोग अथवा पर्यावरणीय परिवर्तन के प्रति अनुक्रिया से जोड़ा जा सकता है। कैसे? अथवा पर्यावरणीय परिवर्तन से प्रतिकूल अनुक्रियाओं से जोड़ा जा सकता है। सावधानी पूर्वक बनाए गए कौर से समानांतर पार्श्वों वाली पत्तियों से निर्माण की प्रवृत्ति और उपमहाद्वीप के सारे उत्तर पूर्व पाषाण युग के उद्योगों का एक अनिवार्य बुनियादी तत्व है। ये क्या है? उत्तर पूर्व पाषाण युग के उद्योगों में एक अनिवार्य बुनियादी तत्व है, जो शुष्कता के अंतिम दौर का एक समसामयिक है, जो जो शुष्क जो शुष्कता के अंतिम दौर का समसामयिक है, समसामयिक है। शिल्प तथ्य और प्रारूपों में खुरचनियों और पृष्ठ पृष्ठधानित पत्तियों, कांटों, गंडासों और तक्षियों तक्षणों के विस्तृत श्रेणियां शामिल हैं। इसमें क्या शामिल है? शिल्प तथ्य प्रारूपों में खुरचनियों और पृष्ठधानित पत्तियां, कांटों और गंडासों और तक्षणों की विस्तृत श्रेणियां शामिल हैं। और अब पत्ती प्रौद्योगिक और संयोजना संरचना में क्षेत्रीय बदलावों की स्पष्ट पहचान संभव है। पहली बार कुन्नल के चूर्ण प्रस्तुत में स्थित उपकरण दृष्टिगोचर होते हैं। प्रौद्योगिक संयोजनों में संरचना के में क्षेत्र बदलावों की स्पष्ट पहचान संभव है। क्या है? स्पष्ट पहचान संभव है। पहली बार कुनुनल के चूर्ण प्रस्तर में स्थित उपकरण दृष्टि दृष्टिगोचर होते हैं। क्या होते हैं? दृष्टिगोचर होते हैं। ये पूर्वपाषाण कालीन के औजार हैं। पूर्वपाषाण कालीन सभ्यता में जो ये यूज होते थे वे औजार हैं ये।
यद्यपि शुष्कता के कारण राजस्थान के भीतरी बालुका स्तूपों बालुका स्तूपों में अधिवास में रुकावट आई, अन्यत्र और उत्तर पूर्व पाषाण कालीन स्थलों की भरमार है। यद्यपि शुष्कता के कारण राजस्थान के भीतरी बालुका स्तूपों में अधिवास में रुकावट आई, अन्यत्र उत्तर पूर्व पाषाण कालीन स्थलों की भरमार है। कच्ची सामग्री के बड़े पैमाने पर उपकरण बनाए जाते हैं और कच्ची सामग्री के बड़े पैमाने पर उपकरण बनाए जाते थे। क्या था? पूर्वपाषाणकालीन स्थलों की भरमार में भरमार है और कच्ची सामग्री के बड़े पैमाने पर उपकरण बनाए जाते थे। अधिकांश लंबी किंतु क्षीण पत्तियों वाले होते थे। अधिकांश क्या होते थे? लंबी किंतु क्षीण पत्तियों वाले होते थे। बारीक कणों वाले चट और कैल्सीडन की लंबी दूरी के यातायात के व्यापक साक्ष्य उपलब्ध हैं, जिनमें प्रमाणित होता है कि उत्तर पूर्वपाषाणकालीन समुदाय में आदान प्रदान जारी था और वे लंबी दूरियां तय करते थे। और वे क्या करते थे? लंबी दूरियां तय करते थे और आदान प्रदान जारी था जारी था और वे लंबी दूरियां भी तय करते थे। इस काल की मुख्य पहचान अपेक्षाकृत हल्के शिल्प तथ्य और समांतर पार्श्व वाले फलक और तक्षणी है। यद्यपि शुष्कता के कारण राजस्थान में भीतरी बलुका स्तूपों में अधिवास में रुकावट भी आई और अन्यत्र उत्तर पूर्व पाषाणकालीन स्थलों की भरमार है। कच्ची सामग्रियों के बड़े पैमाने पर उपकरण बनाए जाते थे। क्या था? कच्ची सामग्री के बड़े पैमाने पर उपकरण बनाए जाते थे और लंबी किंतु क्षीण पत्तियों वाले होते थे। और वे क्या होते थे? लंबी किंतु क्षीण पत्तियों वाले होते थे और बारीक कणों वाले चाट और गैलरी गैल्सीडन की लंबी दूरी के यातायात के व्यापक साक्ष्य उपलब्ध हैं, जिनमें प्रमाणित होता है, जिनसे क्या प्रमाणित होता है कि उत्तर पूर्व पाषाणकालीन समुदायों में आदान प्रदान जारी था और वे लंबी दूरी तय करते थे। और वे क्या था? उत्तर पूर्व पाषाणकालीन में समुदायों में आदान प्रदान भी जारी था और वे लंबी दूरी तय करते थे। इस काल की मुख्य पहचान अपेक्षाकृत हल्के और तथ्य और समांतर पार्श्व वाले फलक और तक्षणी हैं। उत्तर पूर्व पाषाण कालीन उत्तर पूर्व पाषाण युगीन शिल्प तथ्य की मौजूदगी की सूचना जिन स्थानों से मिली है उन्हें उनमें प्रमुख है। उत्तर पूर्व पाषाण युगीन शिल्प तथ्य की मौजूदगी से सूचना जिन स्थानों से मिली है उनमें प्रमुख है। थार क्षेत्र यद्यपि मध्य पूर्व पाषाण युग की अपेक्षा अधिक बिखरे रूप में है। यद्यपि उनमें प्रमुख कौन सा है? थार क्षेत्र यद्यपि मध्य पूर्व पाषाण युग के अपेक्षा में अपेक्षा वे अधिक बिखरे रूप में है। और पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत की संघाओं गुफाएं और उत्तरी पंजाब का पोटवार पठान दोनों पाकिस्तान में, दक्षिण भारत के मध्य गुजरात और उत्तर पश्चिमी काठीवा काठियावाड़ आंध्र प्रदेश के चित्तूर जिले में रेनीगुंटा के निकट उत्तर पूर्व पाषाण कालीन पत्रियों और तक्षणों का उद्योग भी पाया गया है। क्या है उत्तर पूर्व पाषाणकालीन शिल्प की तथ्य मौजूदगी की सूचना जिन स्थानों से मिली है उत्तर पूर्वपाषाण काल की मौजूदगी जिन स्थानों से मिली है उनमें प्रमुख कौन से हैं? थार क्षेत्र, यद्यपि मध्य पूर्वपाषाण युग की अपेक्षा वे अधिक बिखरे रूप में है। और पश्चिम उत्तर सीमा प्रांत संगायों और गुफाओं और उत्तरी पंजाब का पोटवार पोटवार पठान दोनों पाकिस्तान में है। वे कहाँ हैं? दोनों पाकिस्तान में हैं। और दक्षिण भारत मध्य गुजरात और उत्तर पश्चिमी काठियावाड़ आंध्र प्रदेश के चित्तूर जिले में रेनीगुंटा के निकट उत्तर पूर्वपाषाणकालीन पत्रियों और तक्षणियों का उद्योग भी पाया गया है। नेक्स्ट पॉइंट इज पूर्वपाषाणकालीन संस्कृतियाँ। पूर्वपाषाणकालीन संस्कृतियाँ। पूर्वपाषाणकालीन जीव जंतुओं के अवशेषों से प्रतीत होता है। पूर्वपाषाणकालीन जीव जंतुओं के अवशेषों से प्रतीत होता है कि लोग शिकार करने और संग्रह करने के दौर में थे। पूर्वपाषाणकालीन जीव जंतुओं के अवशेषों से प्रतीत होता है कि लोग शिकार करने और संग्रह करने में के दौर में थे। उस युग के लोग अपने जीवन निर्वाह के लिए बैल, गवल, नीलगाय, चिंगारा, खजेल, छोटा संदूर, हिरण, काला नर, हरियाण, हिरण, एंटीलोप, चौसिंगा हिरण, सांभर, चितकबरा हिरण, जंगली भालू, अनेक प्रकार के पक्षी, कछुआ, मछली, शहद इत्यादि और पौधे से प्राप्त आहार जैसे फल, कंद, बीज और पत्तियों पर निर्भर थे। वे काय पर निर्भर थे? हिरण, चौरासिंगा, सांभर, चितकम्बा हिरण, जंगली भालू अनेक इन इन चीज़ों पर निर्भर थे। और वे फलों में क्या खाते थे? फल, कंद, बीज और पत्तियों पर निर्भर थे। और भीमबेटका में पाई गई चित्रकारियों और नक्शा नक्शाशियों से जाहिर होता है कि आखेट उनके निर्वाह का मुख्य साधन था। और चित्रकारों से क्या प्रतीत होता है कि आखेट उनके निर्वाह का मुख्य साधन था। और भीमबेटका की आरंभिक चित्रकारियाँ उत्तर पाषाण युग की हैं, जब लोग छोटे छोटे समूह में रहा करते थे। और भीमबेटका के आरंभिक चित्रकारियाँ और उत्तर पूर्व पाषाण युग की हैं, जब जब लोग छोटे छोटे समूह में रहा करते थे। नेक्स्ट पॉइंट इज मध्य पाषाण युग। उपमहाद्वीपों में अद्यतन युग लगभग नौ नौ हजार वर्ष ईसा पूर्व के मध्य पाषाण काल तथा अन्य पत्थर उद्योग पाषाण युग की विकासात्मक प्रक्रिया में अतिरिक्त योगदान को दर्शाते हैं। उपमहाद्वीप के अद्यतन युग लगभग 9000 वर्ष ईसा पूर्व के मध्य पाषाण काल तथा अन्य पत्थर उद्योग पाषाण युग के विकासात्मक प्रक्रिया में अतिरिक्त योगदान को दर्शाते हैं। जलवायु में परिवर्तन जो उष्ण और बरसाती हो गया है, जो उष्ण और बरसाती हो गया है से पेड़ पौधे और जीव जंतुओं में बदलाव आया और पेड़ पौधों और जीव जंतुओं में बदलाव आया। शिकार करने और संग, उसका संग्रह करने वाले समुदाय तेजी से भारत भर में फैल गए। और जो शिकार करते थे वो संग्रह करते थे वे भारत में तेजी से फैल गए और आखेटों और मछुआरों और पशुपालकों अथवा किसी न किसी रूप में कृषि से, कृषि कार्य से जोड़े, जुड़े लोगों के प्रतीत होने वाली संस्कृतियों से जुड़े लघु पाषाण कालीन उद्योग पूरे उपमहाद्वीप में बड़े पैमाने पर पाए गए हैं। और आखेट मछुआरों, पशुपालक पशुपालकों और अथवा न किसी रूप में कृषि से कार्य से जुड़े लोगों के प्रतीत होने वाली संस्कृतियों से जुड़े लघु पाषाण कालीन उद्योग में पूरे उपमहाद्वीप में बड़े पैमाने पर पाए गए। नेक्स्ट पॉइंट इज, ये मैप है। नेक्स्ट पॉइंट इज मध्य पाषाण कालीन औजार और स्थल। लघु पाषाण अथवा छोटे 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 प्रस्तर खंडों के टुकड़ों से बने उपकरण उनकी लंबाई एक से आठ सेंटीमीटर तक थी। मध्य पाषाण पाषाण कालीन और औजार स्थल लघु पाषाण अथवा छोटे छोटे प्रस्तर खंडों के टुकड़ों से बने उपकरण उनकी लंबाई थी एक से आठ सेंटीमीटर तक थी और पत्रियों और अति लघु पत्रियों पर बनते थे और उनमें तक्षिणी, अर्धचंद्र, बालचंद्र, त्रिकोण, नोकदार, समलंब इत्यादि कई आकार के होते थे। वे कैसे होते थे? इनकी लंबाई होती थी एक से आठ सेंटीमीटर तक थी और पत्रियों और अति लघु पत्रियों पर बनते थे। ये क्या पे बनते थे? पत्री और अति लघु पत्रियों पर बनते थे और उनमें तक्षिणी, अर्धचंद्रक, बालचंद्रक, त्रिकोण, नोकदार, समलंब इत्यादि कई आकार के होते थे, जो बाद में अस्थियां काष्ठ वाले दस्त पर दिए जाते थे। और मध्य पाषाण युग के ढेरों स्थल पाए गए हैं और मध्य युग के ढेरों स्थल पाए गए हैं, जैसे राजस्थान, बाल बागौड़, तिलवाड़ा इत्यादि। उत्तर प्रदेश, सराय नाहर राय, मोहन मोर हाना पहाड़, लोकिया इत्यादि। वे कहाँ हैं? जैसे राजस्थान, बागौड़, तिलवाड़ा इत्यादि। उत्तर प्रदेश, सरा सराय नाय नहर राय, मोह मोहर हाना पहाड़ और लोकिया इत्यादि। मध्य भारत, भीमबेटका, आदमगढ़ इत्यादि। पूर्व भारत, उड़ीसा में कोचड़ कोचाई, पश्चिमी बंगाल में बीराम बीरमानापुर और मेघालय के गारो हिल्स में से बलगिरी टू इत्यादि तथा कृष्ण नदी के दक्षिणी संगलन कल्लू रेनी रेनीगुटा इत्यादि। गुजरात के नर्मदा माही और सर्व सर साबरमती घाटी में लघु पाषाण काल के स्थलों का भारी जमावड़ा है। कहाँ जमावड़ा है इनका? साबरमती की घाटी में लघु पाषाण काल के स्थलों का भारी जमावड़ा है।
नेक्स्ट पॉइंट इज जीविका शैली। जीविका शैली कैसी थी? आद उत्खनित स्थल लाखनाज तीन संस्कृतियां चरणों को उजागर करता है। आद उत्खनित स्थल लाखनाज तीन संस्कृतियों चरणों को उजागर करता है। प्रथम चरण में लघु पाषाण वाले उपकरणों का निर्माण, पहले चरण में क्या है? लघु पाषाण वाले उपकरणों का निर्माण और सावधान पंदतीन उप उज पदद और पशु अस्थियां मिलती हैं, पशु अस्थियां मिलती हैं। और बाद के चरण में लेखी लेखिया और बधाई खोर के स्थलों पर मिरपाग मिरपाग दिष्ट गचौर होते हैं। और मवेशी, भीड़, भेड़, बकरी, भैंस, सुअर, वराह, गवल, हाथी, हिरण, श्रृंगार, भेड़िया तथा बड़ी संख्या में जल जंतुओं के अवशेष पाए गए हैं। क्योंकि मध्य पाष मध्य पाषाण युग मध्य पाषाण युग, पूर्व पाषाण युग और नवपाषाण युग के बीच नवपाषाण युग के बीच संक्रमण के दौर पर को चिन्हित करता है, संक्रमण के दौर पर चिन्हित करता है। अतः इस युग के पारिवारिक जीवन की ओर बढ़ते कदम की शुरुआत पाते हैं और इसके इस युग के पारिवारिक जीवन की ओर बढ़ते कदम की ओर शुरुआत पाते हैं। और बागौड़ राजस्थान में पालतू भेड़ और छागों की अस्थियां ईसा पूर्व पाँचवीं सदी में की बतलाई जाती हैं। और बागौड़ राजस्थान में पालतू भेड़ और छागों की अस्थियां ईसा पूर्व पाँचवीं सदी की बतलाई जाती हैं। और मुख्यतः आहार की प्राप्ति आखेट से ही होती थी, लेकिन इस युग के लोग कंद मूल, फल, शहद इत्यादि का भी संग्रह करते थे। लेकिन मुख्यतः आहार की प्राप्ति आखेट से भी होती थी, लेकिन इस युग के लोग कंद मूल, फल, शहद इत्यादि का भी संग्रह करते थे। नेक्स्ट पॉइंट इज शैलचित्र। शैलचित्र भीमबेटका, आदमगढ़, प्रतापगढ़ और मिर्जापुर से प्राप्त कला और चित्रकारियों से मध्य, हम मध्य पाषाण युग के सामाजिक जीवन और आर्थिक गतिविधियों का अनुमान लगा सकते हैं। मध्य पाषाण काल के शैल चित्र आखेट करते हैं, पौधों को चुनते हैं, जानवरों को फंसाते तथा साथ बैठकर खाते, नाचते और बाजा बजाते लोगों को दर्शाते हैं। इन चित्रकारियों के सबसे प्रमुख विषय हैं। क्या है? भीमबेटका, आदमगढ़, प्रतापगढ़ और मिर्जापुर से प्राप्त कला और चित्रकारियों से हम मध्य पाषाण युग के सामाजिक जीवन की ओर आर्थिक गतिविधियों का अनुमान लगा सकते हैं और मध्य पाषाण काल के शैल चित्र आखेट करते हैं और मध्य पाषाण काल के शैल चित्र का आखेट करते हैं, पौधों को चुनते और जानवरों को फांसते, साथ बैठकर खाते और नाचते और बजा बाजे बाजे बजाते लोगों को दर्शाते हैं। इन चित्रकारियों के सबसे प्रमुख विषय हैं। इन चित्रकारियों का सबसे प्रमुख विषय है जानवर।
इन चित्रकारों का सबसे प्रमुख विषय है जानवर। अन्य विषय हैं पशु के मस्तक के साथ मानवीय आकृतियां और वर्गाकार और आयताकार आकृतियां जो उत्कीर्णीय रेखाओं से भरी हुई हैं। और क्या है इनकी मानवीय आकृतियां जो वर्गाकार और आयताकार आकृतियां जो उत्कीर्णीय रेखाओं से भरी हुई हैं और जिन्हें झोपड़ियां अथवा बाड़ों का सूचक माना जाता है, जिन्हें जिन्हें झोपड़ियां और अथवा बाड़ों का सूचक माना जा सकता है। कुछ असामान्य घटनाओं की तस्वीरें भी हैं और कुछ असामान्य घटनाओं की तस्वीरें भी हैं, जैसे मिर्जापुर के निकट मोहराहाना पहाड़ पर शैलियों का समूह, जिसमें भालों और धनुषवाहों बाणों से लैस लोगों द्वारा रथों का घात लगाकर ले जाना, झंडे और मछली मारने तथा छोटे अहेर के लिए भूरे रंग के जलाधार फंदे ऐसी भौतिक संस्कृति की समृद्धि को उजागर करते हैं। कुछ असामान्य घटनाओं की तस्वीरें भी हैं, जैसे मिर्जापुर के निकट मोरहाना पहाड़ और शौल्य शैलाशयों का समूह, जिसमें भालों और धनुष बाणों से लैस लोगों के रथों की घात लगाकर ले जाना और झंडे और मछली मारने तथा छोटे मोटे आहेर के लिए भूरे रंग के जलाधार फंदे ऐसी भौतिक संस्कृति की समृद्धि को उजागर करते हैं, जिसका कोई निशान पुरातत्व अभिलेख में विद्यमान नहीं रह गया, जिसका कोई निशान पुरातात्विक अभिलेखों में विद्यमान नहीं रह गया। ये भीमबेटका के शैल चित्र हैं। मध्य पाषाण युग के नवपाषाण युग के लिए मार्ग प्रस्तुत कर दिया, जिसमें पशुपालन और कृषि कर्म कर्म शिकार संग्रहता अथवा वाले जीवन निर्वाह को प्रचालित तरीके का संपूरक बना गया, बन गया। भारतीय संदर्भ में तथाकथित मध्य पाषाण युगीन संस्कृतियां और अब प्रकाश में आती हैं। सिंधु घाटी में कृषि आधारित व्यवस्था के कालक्रम अत्यंत समीप प्रतीत होते हैं, लेकिन कुल मिलाकर मध्य पाषाण युगीन संस्कृति मोटे तौर पर ईसा पूर्व 900 से 4000 वर्ष तक की महत्वपूर्ण रही। मध्य पाषाण युग में नवपाषाण युग के लिए मार्ग प्रस्तुत कर दिया गया, जिसमें पशुपालन और कृषि कर्म शिकारी संग्रहकर्ता अथवा अवस्था वाले जीवन निर्वाह के प्रचलित तरीके का संपूरक बन गया। भारतीय संदर्भ में तथाकथित मध्य पाषाण युगीन संस्कृतियां और अब प्रकाश में आती सिंधु घाटी में कृषि आधारित व्यवस्था के कालक्रम अत्यंत समीप प्रतीत होते हैं, लेकिन कुल मिलाकर मध्य पाषाण युगीन संस्कृति मोटे तौर पर ईसा पूर्व 900 से 4000 9000 ईसा पूर्व से 4000 ईसा पूर्व तक महत्वपूर्ण रही। I hope friends आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। Thanks for watching my video.